Namskar Dosto, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel exam tablet में। दोस्तों, Jharkhand में एएनएम और जीएनएम का जो एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है उसके प्रिपरेशन से रिलेटेड ये वीडियो है और यहाँ पे हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चंस को देखेंगे जो कि चैप्टर होगा बायोलॉजी का। और यहाँ पे हम लोग देखेंगे चैप्टर कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन, जो नियंत्रण एवं समन्वय चैप्टर है। इस चैप्टर से हम लोग कुछ एमसीक्यू क्वेश्चंस को देखेंगे। तो पहला यहाँ पे क्वेश्चन जो है कि कहाँ रासायनिक प्रतिक्रिया होती है जो एक न्यूरॉन में एक विद्युत आवेग पैदा करती है। तो देखिए, एक न्यूरॉन में जो विद्युत आवेग पैदा होता है वो कहाँ पे होता है? तो देखिए, एक जो यहाँ पे देखिए एक न्यूरॉन है और इस न्यूरॉन में देखिए सबसे पहले जो विद्युत आवेग पैदा होता है ये डेंड्राइट में होता है। डेंड्राइट को हिंदी में द्रुमिका बोलते हैं। यहाँ पे केमिकल रिएक्शंस के थ्रू क्या होता है, इलेक्ट्रिकल इम्पल्स पैदा होता है डेंड्राइट में, द्रुमिका में। और उसके बाद वो कहाँ जाता है, सेल बॉडी में जाता है। और उसके बाद फिर एक्सॉन से होते हुए कहाँ पे जाता है, नर्व एंडिंग तक जाता है। ठीक है, तो इस तरीके से क्या होता है, सबसे पहले जो विद्युत आवेग पैदा होता है वो कहाँ पे होता है, ये होता है आपका न्यूरॉन का डेंड्रिटिक सिरा में, है ना, dendritic tip of the neuron. चलिए, उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या पूछ रहा है कि प्रतिवर्ती चाप कहाँ बनते हैं। तो प्रतिवर्ती चाप कहाँ बनते हैं, ऑप्शन ए में हो गया मस्तिष्क ब्रेन में, या फिर मेरुरज्जु स्पाइनल कॉर्ड में, या फिर मांसपेशी मसल्स में, या फिर इंद्रियों जैसे सेंस ऑर्गन होते हैं वहाँ पे। तो देखिए प्रतिवर्ती चाप होता क्या है, देखिए हमारे बॉडी में क्या होते हैं, रिसेप्टर सेल होते हैं, ठीक है, ग्राही कोशिकाएं होती है, सेल्स होते हैं, तो रिसेप्टर्स होते हैं, ग्राही होते हैं। तो ये क्या करते हैं, ये हीट या फिर कोई भी पेन हो स्किन में जो रिसेप्टर्स होते हैं वो क्या करते हैं, उसको रिसीव करते हैं। उसके बाद देखिए सेंसरी न्यूरॉन्स क्या करते हैं, उस मैसेज को लेके जाते हैं कहाँ पे, ब्रेन तक मैसेज को लेके जाते हैं। और उसके बाद फिर ब्रेन क्या करता है, प्रोसेस करता है कि अब क्या करना चाहिए। उसके बाद फिर मोटर न्यूरॉन को वो मैसेज भेजता है और उसके बाद फिर जो मैसेज भेजता है वो एक जो इफेक्टर मसल्स है वहाँ पे वो कार्य करता है। तो देखिए जब भी मान लीजिए कि आप किसी गर्म या फिर ज्वलनशील पदार्थ, ज्वलन जैसे कोई भी जलते हुए पदार्थ को आप छू लेते हैं या फिर गर्म वस्तु को छू लेते हैं या बहुत ठंडी वस्तु को छू लेते हैं, तो क्या करता है, हम लोगों का हाथ जो होता है अचानक से हट जाता है। तो इसमें होता क्या है कि देखिए सेंसरी न्यूरॉन्स जो मैसेज लेके जाता है ब्रेन तक, तो उतना सोचने में टाइम नहीं है कि बहुत गर्म है ये चीज़ तो यहाँ से हाथ हटाए या नहीं हटाए, तब तक तो क्या होगा, हाथ जल जाएगा। तो इसलिए देखिए यहाँ पे होता क्या है कि जो रिसेप्टर के द्वारा जो रिसेप्टर स्किन्स में होते हैं उसमें उसमें क्या करते हैं, जब सेंसरी न्यूरॉन्स उसको मैसेज को लेके जाते हैं तो वो ब्रेन तक तो जाते ही हैं, पहुंचते ही है बाद में, लेकिन उससे पहले क्या होता है, स्पाइनल कॉर्ड में जो कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम का एक पार्ट है स्पाइनल कॉर्ड, वहाँ पे जो रिले न्यूरॉन्स होते हैं वहाँ पे तुरंत वो एक्शन लेते हैं और मोटर न्यूरॉन्स को मैसेज भेजते हैं और इफेक्टर मसल्स क्या करते हैं, सीधा उस हाथ को, हमारे हाथ को हटा लेते हैं किसी भी गर्म वस्तु से। तो इसको बोलते हैं प्रतिवर्ती चाप। जैसे ये कहाँ गया, ये C N S, C N S जो पार्ट है स्पाइनल कॉर्ड में गया और उसके बाद फिर लौट के आ गया। हालांकि मैसेज जाता है ब्रेन तक कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ, क्योंकि हाथ हटाने के बाद हम लोगों को पता तो चलता है कि वो अच्छा बहुत गर्म था इसलिए हाथ हटा ली। वो बाद में हम लोग सोचते हैं कि बहुत गर्म था, पहले हाथ हटा लेते हैं। तो ये कहाँ पे बनता है, प्रतिवर्ती चाप जो बनता है ये स्पाइनल कॉर्ड में बनता है, है ना। ये कहाँ बनता है, मेरुरज्जु में बनता है। उसके तो देखिए उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे वो क्या पूछ रहा है कि दिमाग का कौन सा हिस्सा सोचने और निर्णय लेने के लिए जिम्मेदार होता है। Which part of the brain is responsible for thinking and decision making. तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन में क्या है आपका, अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क और उसके बाद मेरुरज्जु। तो सोचने और निर्णय लेने के लिए जो दिमाग का हिस्सा जिम्मेदार है वो क्या है, वो हमारे मस्तिष्क का अग्र मस्त अग्रभाग है, अग्र मस्तिष्क, फोर ब्रेन, ठीक है। तो उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे देखिए कि कौन सा तंत्रिका तंत्र केंद्रीय तंत्रिका तंत्र तथा और शरीर के बाकी हिस्सों के बीच संचार की सुविधा प्रदान करता है। देखिए which nervous system facilitates communication between the central nervous system and the rest of the body. तो क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है कि कौन सा ऐसा नर्वस सिस्टम है जो कि सीएनएस यानी जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम है, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र है, और शरीर के जो बाकी हिस्से हैं उनके बीच क्या करते हैं, संचार की सुविधा प्रदान करती है। तो यहाँ पे ऑप्शन में हो गया केंद्रीय तंत्रिका तंत्र सीएनएस, या फिर ऑप्शन बी में हो गया परिधीय तंत्रिका तंत्र पीएनएस, या फिर आपका ऑप्शन सी में हो गया ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम, या फिर ऑप्शन डी में हो गया सोमेटिक नर्वस सिस्टम। तो देखिए हम लोग क्या जानते हैं कि देखिए ब्रेन और जो स्पाइनल कॉर्ड होता है ये क्या होता है, सीएनएस होता है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम। तो ये तो ऑप्शन नंबर जो ए है ये तो होगा ही नहीं। और उसके बाद देखिए परिधीय तंत्रिका तंत्र जो पेरिफेरल नर्वस सिस्टम होती है ये इसका क्या होता है, ये इसका हो गया सही आंसर कि सीएनएस और जो शरीर का जो बाकी हिस्सा है उसके बीच संचार की सुविधा प्रदान कौन करता है, ये परिधीय तंत्रिका तंत्र करता है। तो देखिए ये हो गया आपका ब्रेन, यहाँ पे इस फिगर में आपको दिख रहा है ये ब्रेन हो गया और ये स्पाइनल, ये क्या हो गया, स्पाइनल कॉर्ड हो गया। तो स्पाइनल कॉर्ड और ब्रेन को छोड़ के जो भी बाकी हिस्से में जो ये न्यूरॉन्स का जाल बिछा हुआ है इसको क्या बोलते हैं, परिधीय तंत्रिका तंत्र बोलते हैं। और देखिए जो आपके यहाँ पे autonomic nervous system option C में दिया गया है, तो ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम परिधीय तंत्रिका तंत्र पीएनएस का ही एक पार्ट है, एक हिस्सा है, और सोमेटिक नर्वस सिस्टम भी इसी का हिस्सा है पीएनएस का। ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम में क्या होता है कि जो इनवॉलेंट्री एक्शंस होते हैं, जो कि अनैच्छिक क्रियाएं होती हैं, जो हमारी इच्छा के अनुसार नहीं होती, वैसे क्रियाएं किसके द्वारा की जाती है, ये ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम के द्वारा की जाती है, जो कि पीएनएस का पार्ट है, है ना। और उसके बाद देखिए सोमेटिक नर्वस सिस्टम जो है ये क्या है, ये ऐच्छिक क्रियाएं हैं, ऐच्छिक क्रियाएं इनके अंडर में रहती हैं, जो ऐसी क्रियाएं हैं जिनको हम लोग क्या करते हैं, सोच समझ के करते हैं, तो कर सकते हैं, तो उसको क्या बोलते हैं, वो किसके अंदर में आता है, ये सोमेटिक नर्वस सिस्टम के अंडर में आता है। तो देखिए यहाँ पे जो सीएनएस और जो हमारे बॉडी के जो बाकी हिस्से हैं उनके बीच संचार की सुविधा प्रदान कौन करता है, तो ये पीएनएस करता है, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम करता है। उसके बाद देखिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मस्तिष्क का कौन सा भाग स्वैच्छिक कार्यों में सटीकता को नियंत्रित करता है और मुद्रा और संतुलन बनाए रखता है। तो देखिए बोल रहा है कि which part of the brain controls precision in voluntary actions and maintain posture and balance. तो पोस्चर और बैलेंस कहाँ पे मेंटेन होता है और ये कहाँ पे होता है, ऑप्शन ए में हो गया आपका फोर ब्रेन, या फिर ऑप्शन बी में हो गया मध्य मस्तिष्क, या फिर ऑप्शन सी में हो गया पश्चिम मस्तिष्क, या फिर ऑप्शन डी में हो गया मेरुरज्जु। तो इसका जो सही जवाब है, देखिए इसका सही जवाब है हाइंड ब्रेन, ये जो आपका पश्चिम मस्तिष्क है। देखिए तो हमारे पश्चिम मस्तिष्क में एक भाग होता है, एक पार्ट होता है सेरिबेलम, वो क्या करता है, हमारे बॉडी का जो पोस्चर है उसको मेंटेन करता है और बैलेंस करता है। तो उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ये क्या पूछ रहा है कि कौन सा हार्मोन विकास को बाधित करने और पत्तियों को मुरझाने के लिए जिम्मेदार है। Which hormone is responsible for inhibiting growth and causing wilting of leaves. तो देखिए ऑप्शन में यहाँ पे क्या है आपके, ऑप्शन ए में हो गया ऑक्सीन, या फिर ऑप्शन बी में हो गया जिब्रेलिन, या फिर ऑप्शन सी में हो गया साइटोकाइनिन, या फिर ऑप्शन डी में हो गया एब्सिसिक एसिड। तो देखिए इसका जो सही जवाब है ये है एब्सिसिक एसिड। एब्सिसिक एसिड क्या करता है, विकास को बाधित करता है पौधों में और पत्तियों को मुरझाने के लिए जिम्मेदार होता है। लेकिन देखिए यहाँ पे ऑप्शन ए में जो दिया गया है ऑक्सीन, ऑक्सीन क्या करता है, ये जो पौधे का जो टिप होता है, अग्रभाग होता है, उसके वृद्धि के लिए जिम्मेदार होता है ऑक्सीन। और उसके बाद देखिए जिब्रेलिन जो होता है ये तने की वृद्धि के लिए जिम्मेदार होता है, और साइटोकाइनिन क्या करता है, ये कोशिका विभाजन को क्या करता है, प्रेरित करता है। तो यहाँ पे छः नंबर का जो आपका सही जवाब है कि कौन सा हार्मोन विकास को बाधित करता है और पत्तियों को मुरझाने के लिए जिम्मेदार है, तो ये है एब्सिसिक एसिड। तो उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे देखिए सात नंबर का क्वेश्चन है। सेवन नंबर क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि एक डरावनी स्थिति की प्रतिक्रिया में अधिवृक्क ग्रंथियों द्वारा कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? तो which hormone is secreted by the adrenal glands in response to scary situation. मान लीजिए कोई भी डरावनी स्थिति हो गया या फिर कोई स्कैरी सिचुएशन आ गया, तो फिर वहाँ पे अधिवृक्क जो है हमारे बॉडी में एड्रिनल ग्लैंड है, ये कौन सा हार्मोन का सिक्रेशन करती है? ऑप्शन ए में हो गया इंसुलिन, या फिर ऑप्शन बी में हो गया एड्रेनालिन, या फिर ऑप्शन सी में हो गया एस्ट्रोजन, या फिर ऑप्शन डी में हो गया टेस्टोस्टेरोन। तो इसका जो सही जवाब है कि जो स्कैरी सिचुएशन होते हैं, जब इमरजेंसी के सिचुएशन होते हैं तो क्या होता है, हमारे बॉडी में जो एड्रिनल ग्लैंड है, अधिवृक्क ग्रंथि है, इस ग्रंथि से एड्रेनालिन हार्मोन का सिक्रेशन होता है। देखिए इंसुलिन का सिक्रेशन जो होता है ये कहाँ से होता है? पेनक्रियाज से होता है। एस्ट्रोजन का कहाँ से होता है? ओवरी से होता है। और टेस्टोस्टेरोन का कहाँ पे होता है? ये टेस्टिस से होता है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पे शरीर में अंतःस्रावी तंत्र की भूमिका क्या है? तो देखिए what is the role of endocrine system in body. तो हमारे बॉडी में जो हमारे बॉडी में जो एंडोक्राइन सिस्टम है, अंतःस्रावी तंत्र है, इसका क्या भूमिका है? तो देखिए ऑप्शन ए में हो गया कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन, जो नियंत्रण एवं समन्वय का, या फिर डाइजेशन और एब्जॉर्प्शन का, मतलब पाचन और अवशोषण का, या फिर मस्कुलर मूवमेंट यानी पेशीय गति का, या फिर सेंसरी परसेप्शन। तो देखिए यहाँ पे जो आपका सही जवाब है ये है आपका option number A, control and coordination. देखिए हमारे शरीर में दो चीज़ों से कंट्रोल किए जाते हैं, एक तो हो गया हमारा नर्वस सिस्टम और दूसरा हो गया हमारा एंडोक्राइन सिस्टम। तो इससे हमारे बॉडी क्या होते हैं, कंट्रोल किए जाते हैं और कोऑर्डिनेशन किए जाते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट है देखिए कि एड्रेनालिन हार्मोन हृदय को कैसे प्रभावित करता है। तो हम लोगों ने देखा कि इमरजेंसी के सिचुएशन में क्या होता है कि हमारे जो अधिवृक्क होते हैं, एड्रिनल ग्लैंड होते हैं, वहाँ से क्या निकलते हैं, एड्रेनालिन हार्मोन निकलते हैं। तो वो जब हार्मोन निकलता है एड्रेनालिन, तो हमारे हृदय को कैसे प्रभावित करता है? ऑप्शन ए में हो गया it slow down heart rate, heart rate को स्लो कर देता है, हृदय का हृदय का जो धड़कना होता है इसको स्लो कर देता है, या फिर it has no effect, या फिर इसका कोई प्रभाव नहीं होता, it increases the rate the heart rate, या फिर ये क्या करता है, हृदय की धड़कने की दर को क्या करता है, बढ़ा देता है, या फिर it stop the heart from beating, या फिर हार्ट को धड़कने से बंद कर देता है। तो देखिए यहाँ पे जो इसका सही जवाब है कि एड्रेनालिन हार्मोन क्या करता है, हृदय की धड़कने की गति का जो दर का जो गति है इसको बढ़ा देता है, इंक्रीज the heart rate. तो क्या करता है एड्रेनालिन हार्मोन, जो हमारे हृदय की धड़कने का जो दर है उसको बढ़ा देता है।
उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे देखिए कि थायरोक्सिन हार्मोन का उत्पादन करने के लिए किस ग्रंथि को आयोडीन की आवश्यकता होती है? Which gland requires iodine to produce thyroxine hormone? तो ऑप्शन ए में हो गया पिट्यूटरी ग्लैंड, या फिर ऑप्शन बी में हो गया एड्रिनल ग्लैंड, या फिर ऑप्शन सी में हो गया थायराइड ग्लैंड, या फिर ऑप्शन डी में हो गया पेनक्रियाज। तो देखिए पिट्यूटरी ग्लैंड को पीयूष ग्रंथि बोलते हैं हिंदी में। उसके बाद ऑप्शन बी में एड्रिनल ग्लैंड जो हो गया इसको बोलते हैं अधिवृक्क ग्रंथि, और ऑप्शन सी में जो है ये इसको बोलते हैं आउटू ग्रंथि थायराइड ग्लैंड को हिंदी में, और ऑप्शन डी में जो हो गया ये पेनक्रियाज को बोलते हैं अग्न्याशय। तो यहाँ पे जो सही जवाब है कि किस ग्रंथि को आयोडीन की आवश्यकता होती है थायरोक्सिन हार्मोन का उत्पादन के लिए, तो ये है आपका जो थायराइड ग्लैंड है, इसको बोलते हैं हिंदी में अवटु ग्रंथि। तो थायराइड ग्लैंड को किसकी आवश्यकता पड़ती है? आयोडीन की आवश्यकता पड़ती है थायरोक्सिन हार्मोन का प्रोडक्शन के लिए। उसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन है यहाँ पे देखिए कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि कौन सा हार्मोन शरीर की वृद्धि और विकास को नियंत्रित करता है? तो which hormone regulates growth and development of the body? तो ऑप्शन ए में हो गया इंसुलिन, या फिर ऑप्शन बी में हो गया थायरोक्सिन, या फिर ऑप्शन सी में हो गया ग्रोथ हार्मोन, या फिर ऑप्शन डी में हो गया टेस्टोस्टेरोन। तो इसका जो सही जवाब है ये है ग्रोथ हार्मोन। वृद्धि हार्मोन क्या करता है? हमारे बॉडी का क्या करता है? वृद्धि और विकास करता है, ग्रोथ और डेवलपमेंट करता है। देखिए इंसुलिन क्या करता है? जो शुगर का लेवल होता है ब्लड में उसको मेंटेन करता है, रेगुलेट करता है। और थायरोक्सिन जो है वो क्या करता है? थायरोक्सिन हार्मोन क्या करता है? हमारे बॉडी में जो भी मेटाबॉलिज्म होते हैं ग्रोथ के लिए उसको क्या करता है? उसको रेगुलेट करता है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट जो यहाँ पे क्वेश्चन है, कौन सा हार्मोन रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित करने में मदद करता है? Which hormone helps regulate blood sugar level? तो ऑप्शन ए में हो गया ग्रोथ हार्मोन, या फिर ऑप्शन बी में हो गया एस्ट्रोजन, या फिर ऑप्शन सी में हो गया इंसुलिन, या फिर ऑप्शन डी में हो गया थायरोक्सिन। तो इसका जो सही जवाब है ये है इंसुलिन। इंसुलिन हार्मोन क्या करता है? ब्लड शुगर लेवल को क्या करता है? रेगुलेट करता है। उसके बाद जो नेक्स्ट है कि यौनारंभ में जुड़े परिवर्तनों के लिए कौन सा हार्मोन उत्तरदायी है? Which hormone are responsible for the change associated with puberty? तो देखिए ऑप्शन ए में क्या हो गया थायरोक्सिन एंड इंसुलिन, या फिर ऑप्शन बी में हो गया ग्रोथ हार्मोन एंड टेस्टोस्टेरोन, या फिर ऑप्शन सी में हो गया एस्ट्रोजन एंड इंसुलिन, और उसके बाद ऑप्शन डी में हो गया टेस्टोस्टेरोन एंड थायरोक्सिन। तो इसका जो सही जवाब है ये है आपका ग्रोथ हार्मोन एंड टेस्टोस्टेरोन। तो ग्रोथ हार्मोन और जो टेस्टोस्टेरोन होते हैं ये यौनारंभ में प्यूबर्टी में क्या करते हैं? परिवर्तन लाते हैं। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और वीडियो को Like करें, शेयर करें, और अगर आप हमारे इस चैनल में नए व्यूअर हैं तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले इसका नोटिफिकेशन आपको मिल पाए।